हेलो दोस्तों स्वागत आपका हमारी यूटूब चैनल हेल्थ गरेलू उपचार में दोस्तों इलाची हर घर के किचन में पाई जाती है कोई इसका अपयोग मसाले में करता है कोई इसे चाई या खीर में डाल का सवाद बढ़ाता है तो कोई इसे मौत फ्रेसनर के रूप में इस्तमाल करता है लेकिन इलाची के गुण और परियोग केवल यही समाप नहीं होते हैं बलकि यहां से तो इलाची के गुणों की सुरुवात होती है जी हाँ दोस्तों इलाची दिखने में इतनी चोटी होती है उससे कहीं ज़्यादा यह ओश्दे गुणों से बरपूर होती है इसके इनी गुणों के करण यह सिर्की कहीं समस्याओं से जुटकरा दिलाने के लिए फाइदे मन होती है इसका सबसे ज़्यादा फाइदा तब मिलता है जब आप रात को सोने से पहले दो इलाची खाकर गरम पानी पीते हैं तो आई जानते हैं रात को दो इलाची खाकर गरम पानी पीने से क्या का फाइदे आपको मिलते हैं दोस्तों अगर आपको पेट से समब्दी समस्याओं रहती है आपका पेट ठीक नहीं रहता पेट में ग्यास कब्ज रहती है तो आपको इलाची का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि इलाची ना स्री पाचंतत को ठीक कर उसे मजबूत करती है बल्कि यह पेट के अन्य विकारों को भी दूर करती है तो इसलिए अगर आप नियमित कब्ज कॉंस्टिपेशन की विमारी भी ठीक हो जाती है इसके अलावा यदि आप बढ़ती ही तोन और सरीर में जमी एक्ष्टा चरवी से परिसान है और अपना वजन घटाना चाहते हैं तो आज सही आप रोजाना रात को सोने से पहले दो इलाची काकर गरम पानी पीना यानि आपके मोटापी को तीजी से कम कर देते हैं और इसमें मुझूद फाइबर और कैलिश्यम आपके वजन को भी नहींतरिन रखते हैं इसके अलावा अगर आपको स्ट्राच रहता है रात को अच्छे से नींद नहीं आती तो आपके लिए इलाची बहुत ही अच्छी ह पहले अगर आप दो इलाची खाकर गरम पानी पीते हैं तो इससे आपका स्ट्राच लेवल कम होगा आपको अच्छी गहरी नींद आएगी और अगले दिन आपको एक्टिवनेस मैसूस होगी इसके अलावा हाई बलड प्रेसर की समस्या को खतम करने के इलाची बहुती ला काम दिलाता है दोस्तों आजकर की बीजी लाइव स्टाइप गलत खान पान और बढ़ते वाईव पर्दूसरान के कारण बालों के जड़ने की समस्या बहुत ही तेजी से बढ़ती जा रही है और बहुत ज्यादा लोग इस समस्या से प्रेसान है ऐसे में रात को दो इलाच को सोने से पहले दो इलाची कहाने के बाद गरम पाणी पीने से में चैसे में की समस्योगिस नहीं होती है और अगर हो तो वह भी दूर हो जाती है और चैहरे पर चमक आती है इसके अलावा च्री doc करतीए इलाइची क्योंकि इलाइची में पानी के सारे सरीर में मुझूद असुद्धी निकालने की प्राकर्दिक किरिया को बढ़ावा देने की चमता मुझूद होती है इसी चमता के करण इलाइची सरीर को विसेले पदार्तों से मुक्त रखने में मदद करती है तो अगर आप रा